जे माता दिल आईए सुनते हैं चौथ माता की यह कहानी चौथ माता की कहानी चौथ ब्रत के समय कही वज सुनी जाती है इसके बाद गरेश जी की कहानी सुनी जाती है एक नगर में एक बूढ़ी मा रहती थी वह अपने बेटे की सलामती के लिए बारह महीनों की चौध का ब्रत करती थी हर चौध को पसारी से थोड़ा सा गुड और घीला कर चार लड़ू बनाती एक बेटे को देती एक से पूजा करती एक हतकार के लिए निकालती और एक चाद उगने पर खुद खा लेती थी एक बार उनका बेटा ताई से मिलने गया ताई ने बैसाखी चौध का ब्रत रखा था ताई से पूछा मा तो बारह चौध करती है ताई बोली तेरी मा तेरी कमाई से तरमाल खाने के लिए बारह चौध करती है तु परदेश जाए तो वह एक भी चौध नहीं करेगी लड़के को लगा ताई सच कह रही है घर आकर मा सी कहा मैं परदेश जा रहा हूँ यहां तु मेरी कमाई खाने पीने में ही उड़ा देती है मा ने समझा कर रोकना चाहा पर बेटा नहीं माना मा ने उसे साथ ले जाने के लिए चौध माता के आखें दियें और कहा मुसीबत में आये तो आखे तेरी मदद करेंगी वह आखें लेकर चला गया घुनते हुए एक नगर में पहुचा उसने देखा एक बुढ़ी मा रोती जा रही थी और पुए बनाते जा रही थी उसने कारण पूछा तो बुढ़ी मा ने कहा बेटा इस नगर की पहाड़ी पर एक दैती रहता है पहले वह नगर में आकर कही लोगों को खाने के लिए मार देता था अब राजा हर घर से ये कार्मी दैत्य के पास भेजता है और आज मेरे बेटे की बारी है इसलिए रो रही हूँ और उसी के लिए पुए बना रही हूँ वह बोला तू पुए मुझे खिला दे तेरे बेटे की जगर मैं चला जाता हूँ बुढी माने खीर पुए उसी खिला दिये खापी कर वह शो गया राद को राजा के सैनिक आए तो बुढी माने उसे भीद दिया देटे सामने पहुचे पर उसने चौथ माता के आखें देटे की तरफ फेक कर कहा हे चौथ माता यदि मेरी मा मेरी सलामती के लिए ब्रत करती है तो देटे का सीर कट कर गिर जाए तुरन देटे का सीर कट गया लड़का वापस आ गया राजा में उसे उपहार दे कर विदा किया चलते हुए एक दूसरे राजा के नगर में पहुचा इस राजय में आवा तभी पकता था जब एक इंसान की बली दी जाती थी सिपाहियों ने उसे पकड़ कर आवे में चून दिया लड़के ने आखें आवे में डाले और कहा ही चोथ माता यदि मेरी मा मेरे लिए ब्रत करती है तो आवा मेरी बली के लिए बिना ही जट से पक जाए आवा तुरंद पक गया आवे में से मिटी की जगर सोनी चारी के बरतर निकले अंदर से लड़का बोला बरतर धीरे धीरे निकालना मुझे लगन जाए राजा ने उसे निकलवाया और पूछा इस सावे से तुम बच कैसे गए लड़के ने बताया कि उसकी मा चोथ माता का ब्रत करती है ब्रत के कारण ही वह बच पाया राजा को विश्वास नहीं हुआ उसने एक चादी की सुराही मंगवाई और कहा कि सुराही की नली से निकल कर दिखाओ तभी मुझे विश्वास होगा लड़के ने चोथ माता को याद करके आखें सुराही में डाले और कहा मैं भवरा बनूं सुराही से निकलूं लड़का भवरा बनकर सुराही से निकल गया राजा ने खुशो कर राजकुमारी की साधी उसके साथ करवाई और सभी लोगों को चोथ माता का ब्रत करने को कहा उसे मा की याद आई उसने राजा के पास जाकर खुद के नगर जाने की इच्छा जाहिर की राजा ने रत घोड़ा हाथी और खुब सारा दान दहे दे कर उन्हें बिदा किया चोथ के दिन अपने नगर पहुचा वह अकेला पसाधी की यहाँ मा का इंत जार करने लगा सोचा चोथ है तो मा यहाँ जरूर आएगी थोड़ी देर बाद लकड़ी टेकती हुई मा आती दिखी उसकी मा की आखों में जाले आने के कारण दिखना कम हो गया था लड़के में जान बुझकर अपना पै लकड़ी से लगा दिया कहने दलगा बलरी पूत काटी मेरे पैर के लगा दि मा ने उसे नहीं पहचाना कहने लगी भैया मुझे चाहे कितनी गाली निकालो पर मेरे बेटे को कुछ मत कहना बेटा मा के चड़ों में गिर पड़ा कहा मा मैं तेरा ही बेटा हूँ मुझे माफ कर दू माने उसे गले लगा लिया नगर के लोगों ने विश्वास नहीं किया कि वह उसी का बेटा है बुरही मा ने चौथ माता को याद करके कहा है चौथ माता यदि मैं अपने बेटे के लिए ब्रत करती हूँ तो मेरे अस्तन में दूद भर जाए और उसकी धार मेरे बेटे के मुह में गिरे मा के अस्तन से दूद की धार निकल कर बेटे के मुह में गिरने लगे लोग चौथ माता की जैजैकार करने लगे उस नगर के सभी लोग चौथ माता का ब्रत करने लगे हे चौथ माता जैसी बूढी मा को उसके बेटे की सहायता की वैसे हमारी ही करना कहानी कहने वालों की शुन्ने वाले की हुंकारे भरने वाले पर क्रिपा करना बोलो चौथ माता की